अधर आपने आप तद चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब और ये बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए इसके लिए हमें चाहिए कच्चे केले, कसावा नारियल, जीरा, हल्दी पाउडर, काला मिर्च पाउडर, कमाटर, अधरक, हरी मिर्च और दही कसावा नारियल को मिक्सर की बोल में ले लेते हैं, जीरा मिलाएंगे, हल्दी पाउडर मिलाएंगे, और ब्लाक पेपर पाउडर मिलाकर, थोड़ा सब पानी मिलाएंगे, और साथ ही में मिला देंगे स्वादा अनुसर नमक इस अच्छे से ग्रेट कर लिया है, देखिए, कच्छे केले को इस तरह से हम काट लेंगे, उसका छिलका निकाल लिया है, और इस तरह से लंबे पेसिस करके काटा है, कटा हुआ टामाटर, कटा हुआ अधरक, हरी मिर्च, थोड़ा सब पानी मिलाएंगे, स्वादा नमक द दालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इसे हमें एक विसल तक पकाना है, यह देखिया है, सब्जी देखिए, पक चुकी है, अब इसमें हम मिलाएंगे, यह कोकुनेट पेस्ट, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसे आप पकाना है, यह आप इसमें दही मिलाएंगे, और इस तरह से अच्छे से से मिक्स कर लेजिए और अब तड़की की बारी तो मैंने तेल ले लिया है उसमें राई और ये लाल मिर्च और कुछ करी पत्ते डाल दिये और ये जाएगा करी के उपर इसमें हम थोड़ा सा मेथी पाउडर डाल लेंगे और ये कच्छे केले का करी रेडी है जरूर से आप इसे ट्राई कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज लाइक और शेर कीजिए और अगर अब तक चानल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अपी, हल्दी और सेफ